समस्कार आप देख रहे हैं, बॉलिवूड की एसरी और मैं हूँ आपके साथ एक दाओ में लेकर आए हूँ बॉलिवूड की कुछ लैडिस्ट अब्डेट इंडस्ट्री के छोटे भाई जान और बिग बॉस ओला के सबसे क्यूट कंटेस्टेंट कहे जाने वाले अब्दू रोजिक के सिदार इंडिनों गर्दिस में चाहिए हैं द्रसल बिग बॉस के घर से बाहर आने के बाद अब्दू को बैक टू बैक कई प्रोजेक्ट समिल रहे हैं जिसे पूरा करने के लिए अब्दू जी तोड मेहनत करते हुए भी नजर आ रहे हैं अब्दू को जोली में अब एक और बड़ी खुशकबरी आगे रही है जिसे सुनकर आप भी हैराद रहे जाएंगे वैसे तो अब्दू रोजिक कई बड़े स्टार्स से मिल चुके हैं और उनकी साथ काम भी कर चुके हैं लेकिन इस बार अब्दू रोजिक के मुलाकाद दिगज म्यूजिशियन या रहमान के साथ हुई है जहां तजिकिस्तान के सिंगर को दिगज म्यूजिशियन या रहमान के साथ गाना गाने का मौका मिला है जिसके बात से अब्लोजिक सात्वे असमान पर बहुँंगे बतादे कि अपनी यह खुषी अपने सूचल मीडिया हैं sacred अब भूर ने अपने ट्वीडियो और फोटो शेर खिया है जिसमें छोटथे रहाई जान एयर रह्मान के साथ नजरा रहे हैं पोस्ट को शेयर करते हुए अब्दू ने पने खुशी भी शेयर की है जहां पोस्ट की तस्वीर में अब्दू सिंगर ए यारभान के साथ बैठे हुए नजरा रहे हैं वहीं वीडियो में अब्दू ए रहमान संग काना गाते हुए देखी जा सकते हैं पोस्ट के कैप्शन में अब्दू ने लिखा है बीती रात एया रह्मान के साथ परफॉर्म करना मेरे लिए सम्मान और स्वभागी की बात थी मुझे ये मौका देने के लिए आपका आपके परिवार और शानदार टीम को मुझे सपोर्ट करने के लिए बेहद ही शुक्रिया बता दे कि अब्दू के साथ साथ बिग बॉस सोला की रनर अप रह चुके शिव ठाकरे भी एया रहमान के एक कॉंसेट में पहुचे थे शिव ने भी इस बात की जानकारी खुद ही अपनी सोशल मीडिया हैंडल पर तस्वीरे शियर करके दिया है उन्होंने अपने ओफीसल इंस्टाग्राम अकाउंट पर सिंगर संग अपनी एक तस्वीर शियर की है लेकिन इन सबसे हटकर आपको अब्दू की ये तस्वीरे कितनी पसंद आई यह हमें कमेंट सेक्शन में जुरूर बताईएगा तो वाल अभी कि इस रिपोर्ट में बस इतना ही मैं एकतर चुपार्टी पुंचाब केस्रे दिल्ली से अगर आप मारे वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तुम्हारे पेज को लाइक जरूर करें और अगर आप मारे वीडियो यूटूब पर देख रहे हैं तुम्हारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले